हेलो फ्रेंड्स आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जूम आपको आप अपने PC या लाप्टॉप में कैसे डाउनलोड करें और इंस्टल करें जूम एक वीडियो कंप्रेसिंग अप्लिकेशन है जिसके जड़िये हम अपने बिजनेस के रिगारिंग या फिर ओनलाइन कोचिंग के लिए यूज कर सकते हैं या फिर फ्रेंड्स और कॉलिक्स के साथ वीडियो चाट कर सकते हैं पिछले कुछ दिनों में जब से और दूसरों के साथ इंटराक्ट करना काफी हथ तक लिमिटेड हो गया है इसी में आप जूम आपके तुरू लोगों के साथ ओनलाइन वीडियो चाट के तुरू इंटराक्ट कर सकते हैं या फिर अपने बिजनेस के रिगारिंग इसमें आप ओनलाइन मीटिंग भी कर सकत हैं तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि आप अपने PC या लापटॉप में इस आपको कैसे इंस्टल करें और यूज करें तो फ्रेंड्स सबसे पहले हमें Google Chrome open करना होगा और Chrome open होने के बाद हमें यहां search बार में जूम टाइप करना होगा और फिर एंटर दवा देना होगा और यह देखे दोस्तों यह जूम का वेज़सेट है यह जो दूसरे नंबर वाला लिंक है joom.us इसके उपर हमें क्लिक करना है और यह देखे दोस्तों क्लिक करते ही Zoom Zoom का website खुल चुका है यहां से आप Zoom सफ्ट्वेयर को डाउनलोर कर सकते हैं तो चलिए हम डाउनलोर कर लेते हैं यहां हमें बहुत सारे options तो कर रहा है यह बहुत सारे टैप सो कर रहा है लेकिन हमें यहां कुछ नहीं करना है सीधा यहां जाना है यह जो resources लिखा हुआ है यह resources के अंडर जो download Zoom Client लिखा हुआ है इसके उपर हमें क्लिक करना है और यह दिखें दोस्तों यहां तीन options हो कर रहा है Zoom Client for meetings, Zoom plugin for Microsoft Outlook and Zoom plugin for IBM Notes तो यह last दो options हमारे कोई काम का नहीं यह जो fast वाला options हो कर रहा है Zoom Client for meetings इसके नीचे देखे download का option सो कर रहा है यह by default 64 bit में आता है यह देखें यहां 64 bit सो कर रहा है अगर आपका computer 64 bit है तो आप यहां download button के उपर क्लिक कर सकते हैं अगर आपका computer पुराना है और आपका computer 32 bit operating system पर रौन करता है तो आप यहां क्लिक कर सकते हैं download 32 bit client तो मेरा computer 64 bit है इसलिए मैं इसके उपर क्लिक करता हूं download के उपर क्लिक करता हूं यह दिखें दोस्तों यह download का dialogue box open हो चुका है मैं यहां start download पर क्लिक करता हूं यह करिब 20 mb का file है तो चलिए दोस्तों जूम आप हमारा download हो चुका है अब मैं आपको इंस्टल करके दिखाऊंगा हम download folder के तरफ चलते हैं यह दिखें दोस्तों मैं download folder के अंदर आ चुका हूं यहां से हमें जूम आपको install करना है यह दिखें दोस्तों यह जूम इंस्टलर यह जो फाइल है यह जूम आप्लिकेशन है तो हमें इससे install करना है अपने computer में तो हमें क्या करना होगा या तो मैं इसके उपर right click करके open के उपर click कर सकता हूं या फिर मैं simply इसके उपर double click कर सकता हूं यह दिखे Zoom installer यहाँ open हो चुका है यह अभी initialize हो रहा है यह कुछ time लेगा तो हमें wait करना है और यह दिखे दोस्तों जूम आप यहाँ install हो चुका है यह दिखे दोस्तों जूम आप यहाँ open हो चुका है the installation was successful मेरे computer पर जूम आप successfully install हो चुका है तो मैं यहाँ down के उपर click करता हूं यह जूम आप का interface खुल चुका है तो आप simply यहाँ sign in पर click कर सकते हैं और sign in करने के लिए sign in करना होगा या फिर अपना facebook अकाउंट के थ्रू sign in करना होगा या फिर आप डाइरेक्ट यहाँ sign up पर click कर सकते हैं sign up पर click करते ही आप सीधे जूम के website फर redirect हो जाएंगे तो मैं यहाँ sign up नहीं करूंगा मैं simply google आकाउंट के थ्रू लगिन करूंगा तो मैं यहां क्लिक करता हूँ तो यहां आपको क्या करना होगा जिस भी Google अकाउंट के थूँ आप जूब में लोगिन होना चाहते हैं आप उसके उपर क्लिक कर सकते हैं तो मैं यहां इसके साथ लोगिन करना चाहता हूँ और फिर मुझे यहां वेरिफिकेशन के लिए अपना डेटा वार्थ फिल करना होगा तो मैं यहां फिल कर लेता हूँ आप भी अपना डेटा वार्थ फिल करके यहां कांफर्म कर सकते हैं और फिर यहां कॉंटिनु के उपर मुझे क्लिक करना है और फिर सिंपली यहां create account पर क्लिक कर लेना है और यह देखें यहां मैं Google account के थ्रू जूम अप्लिकेशन में successfully login हो चुका हूँ आप भी इसी तरह अपने Google account के थ्रू जूम में login कर सकते हैं तो आई होप आपको इस वीडियो अच्छा लगा अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे like कीजिए share कीजिए और comment कीजिए और मेरे चैनल को subscribe कर लेजिए आगे चलके मैं आपके लिए इस तरह के नए नए वीडियो लाता रहूँगा इसलिए मुझे आपकी support की बहुत जरूरत है तो आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे एक नए टपी के साथ बाई बाई